हेलो फ्रेंड्स, अगर आप झाइयाँ दाग धब्बे से परेशान हो तो आज हम इस वीडियो में आपको बताएँगे अपने दाग धब्बे झाइयाँ जड़ से कैसे ख़त्म करें पंद्रह दिन में और घर की रखी चीज़ों से बताएँगे तो पूरा वीडियो वॉच करें, आपको तभी समझ में आएगा। अगर सबसे पहले चैनल पर नहीं हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ हमें चाहिए आलू का रस। एक आलू हमने लिया था और इसे कद्दूकस करके इसका हमने जूस निकाल लिया है। आप चाहो तो मिक्सी के जार में भी डाल के इसका जूस निकाल सकते हो, लेकिन इनके हमें छिलके नहीं हटाने हैं। ये हमारे चेहरे के लिए बहुत फ़ायदा करता है, दाग धब्बे झाइयाँ जड़ से ख़त्म कर देता है। इसमें क्या मिलाना है वो आपको हम आगे वीडियो में बताएँगे। और ये आलू सबके किचन में मिल जाता है। तो देखिए यहाँ हमें और चीज़ लेनी है, तो हमें लेनी है यहाँ पे हल्दी, थोड़ी सी हल्दी हमें इसमें डालनी है। कोशिश करें जो गांठ आती है ना हल्दी की, वो घर में मिक्सी के जार में डाल के पीस के पाउडर लें, मार्केट वाली हल्दी ना यूज करें। और हमें एक चाहिए यहाँ पे एक चम्मच भर के बेसन। और इन सारी चीज़ों को अच्छे से हमें मिला लेना है। बेसन भी हमारे चेहरे के लिए बहुत फ़ायदा करता है, काफ़ी हद तक बेसन से दाग धब्बे हमारे ख़त्म होते हैं। तो देखिए अच्छी तरह से इन्हें हमने मिला लिया है और ये फेस पैक बनके तैयार हो गया है। अब इसे हमें लगाना कैसे है, जब भी आपके चेहरे पे मेकअप हो तो मेकअप बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, धूल मिट्टी गंदगी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए लगाते समय, इस बात का ध्यान रखना है। बिल्कुल चेहरा को क्लीन करना है, उसके बाद में इसे लगाना है। और लगाना कितनी देर है वो भी आपको हम बताएँगे। इसे सिर्फ हमें दस मिनट लगाना है, ज़्यादा नहीं लगाना है। अगर हम आधा घंटे के लिए इसे लगा लेंगे ना तो झाइयाँ बढ़ सकती हैं, इस बात का ध्यान रखना है। लगाने के बाद ये ड्राई हो या ना हो, दस मिनट बाद हमें इसे तुरंत ही धो देना है। और पानी हमें नॉर्मल चाहिए, नहीं तो गर्म पानी चाहिए, ना ज़्यादा ठंडा पानी चाहिए। नॉर्मल पानी से हमें अपना चेहरा साफ करना है। और ये जो बचेगा ना लगाने के बाद, इसे फ्रिज में दो दिन के लिए स्टोर कर सकते हो, बिल्कुल ख़राब नहीं होगा, ये फेंकने की ज़रूरत नहीं है। लगातार बीस दिन अपने चेहरे पे इसे लगाओगे ना पैक को, तो काफ़ी हद तक आपकी झाइयाँ ख़त्म होंगी और जो कील मुहासे के दाग धब्बे हो जाते हैं ना, वो भी इससे ख़त्म होंगे। आलू बहुत फ़ायदा करता है हमारे चेहरे के लिए। तो कैसी लगी वीडियो? वीडियो अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.